दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपनी YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में हाजिर हूँ Delhi Police MTS सीधी भर्ती 2017। दोस्तों, आपने आंसर की चेक कर ली होगी और आंसर की चेक करने के बाद आप, आपने अपने नंबर भी कैलकुलेट कर लिए होंगे कि आपने कितने नंबर प्राप्त किए हैं। तो Delhi Police MTS 2017 दोस्तों, इसमें आप सबको पता है कि ये आपका रिटेन टेस्ट यानी लिखित पेपर हो चुका है, आंसर की भी आप लोगों ने देख ली होगी। तो दोस्तों, अब लिखित परीक्षा के बाद आपका जो कुछ होगा वो आपका ट्रेड टेस्ट होगा, ठीक है। तो ये ट्रेडमैन की भर्ती थी, तो ट्रेड टेस्ट में क्या कुछ पूछा जाएगा, कितने गुना अभ्यर्थी इसमें पास किए जाएंगे, कितने कौन-कौन से कार्य आपको करवाए जाएंगे ट्रेड टेस्ट में, उसकी संपूर्ण डिटेल्स यानी कि क्या कुछ पूछा जाएगा ट्रेड टेस्ट में, बिल्कुल सावधानी पूर्वक आप इस वीडियो को देखें, शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें, ये मेरी गुजारिश है। क्योंकि दोस्तों, आपका जो मेन चीज़ है वो आपकी ट्रेड टेस्ट है। ट्रेड टेस्ट के जो अंक आएंगे और ये आपका रिटर्न, इसके आधार पर आपको मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखें। वीडियो में आगे जाने से पहले दोस्तों, आप वैकेंसीज की संख्या देख सकते हैं। रसोइये की सबसे ज़्यादा यहाँ पर दो सौ तिरपन वैकेंसी थी, वाटर कैरियर की चौवन, सफाई कर्मचारी की दो सौ सैंतीस, मोची की यहाँ पर चौदह पोस्ट थी, धोबी की यहाँ पर अड़सठ थी, दर्जी की सोलह पोस्ट थी, दफ्तरी की यहाँ पर तीन पोस्ट थी। इसके अलावा दोस्तों, माली की यहाँ पर सोलह पोस्ट, नाई की उनतालीस पोस्ट और बढ़ई यानी कि इनकी सात पोस्ट थी, ठीक है। ये विकलांग कैटेगरी की आप पोस्ट दे सकते हैं, आपके सामने है। तो ये तो हो गया पोस्ट आपकी जो दिल्ली पुलिस में थी, ठीक है। अब दोस्तों, इसमें आपको ट्रेड टेस्ट में क्या कुछ पूछा जाएगा, कितने नंबर का होगा, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, आपका जो ट्रेड टेस्ट है वो आपका होगा बीस नंबर का, ठीक है। ट्रेड टेस्ट होगा आपका बीस नंबर का, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूं कि दोस्तों, बीस नंबर की आपकी होगी ट्रेड परीक्षा और उसमें से दस अंक आपको लाने ही हैं। दस या उससे ज़्यादा अगर आप मार्क्स लेकर आएंगे तो ही आपको यहाँ पर उत्तीर्ण घोषित किया जाएगा ट्रेड परीक्षा में। तो दस नंबर आपको बीस में से लाने हैं, यानी कि फिफ्टी परसेंट नंबर आपके आने चाहिए, तब आपको यहाँ पर ट्रेड परीक्षा में उत्तीर्ण किया जाएगा। तो ये जानकारी है, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं। इसके अलावा दोस्तों <clears throat> आपका इसमें दो सबसे पहले रसोइये के लिए जो आपका जो छः या सात चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, ठीक है। सात चीज़ें में से आपका अंकों का वर्गीकरण किया गया है, छः चीज़ें आपको पूछी जाएंगी, तीन तीन अंक की तो अट्ठारह अंक वो हो गए, प्लस में दो अंक आपके ये अलग से तो बीस अंक की यह होगी। होगी बीस अंक में आपको रसोइयों से आपने कुक से अगर आवेदन किया है तो आपको शाकाहारी और मांसाहारी दोनों ही जो भारतीय व्यंजन है उनको तैयार करने का ज्ञान आना चाहिए, तीन अंक का होगा। इसके अलावा दोस्तों विभिन्न खाद्यान्न, दाल और सब्जियों के जो मूल्य हैं उनके बारे में जानकारी हो गई, तो ये तीन अंक का होगा। और रसोई में प्रयुक्त होने वाले इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का आपको चलाना आना चाहिए और उनका अनुरक्षण यानी उनको कैसे सुरक्षित रख सकते हैं ये ज्ञान होना चाहिए, भी तीन अंक का होगा। इसके अलावा दोस्तों आपको आटा गूंदने, सब्जियों को काटने और मसाला पीसने की जानकारी होनी चाहिए, आपकी तीन अंक की होगी। भोजन तैयार करने में प्रयोग होने वाले जो बर्तन हैं उनकी धुलाई आनी चाहिए, आपको कैसे करनी है वो आपका तीन अंक का होगा। और रसोई में स्वच्छता और साफ सफाई कैसे रखें, तो ये आपकी तीन अंक की हो गई। और इसके अलावा दोस्तों भोजन जैसे तैयार हो गया उसको कैसे परोसा जाए, कैसे उसको लोगों को यानी कि जो आपके ऑफिसर्स हैं या जो संबंधित जो कर्मचारी उनको कैसे परोसा जाए, वो आपका दो अंक का हो गया। तो ये यहाँ पर सात चीज़ें आपको पूछी जाएंगी अगर आपने कुक से आवेदन किया है, ठीक है दोस्तों। दूसरा यहाँ पर आवेदन है जो वाटर कैरियर के बारे में, तो वाटर कैरियर का यहाँ पर आपकी पांच चीज़ें हों गई, ठीक है। पांच चीज़ों में आपके रसोई के बर्तनों की धुलाई आपको आनी चाहिए, ठीक है। चार अंक की है मैस वस्तुओं के भंडारण का ज्ञान, यानी कि जो रसोई है उसमें जो वस्तुएं हैं उनको स्टोरेज कैसे करें, कौन-कौन सी चीज़ों को आपको भंडारण करना है, ये तरीका आपको आना चाहिए, चार अंक का। और रसोई में उच्च स्तर की स्वच्छता और साफ सफाई, इसके अलावा दोस्तों वाटर कूलर्स जो आते हैं उनको कैसे चलाया जाए और उनको कैसे अनुरक्षित किया जाए यानी कि सुरक्षित रखा जाए। इसके अलावा दोस्तों दो डेजर्ट कूलर्स हैं उनको, उनकी पैड़ों को बदलना, इसके अलावा दोस्तों उनकी साफ सफाई। तो अगर आप कुक और वाटर कैरियर से आपने फॉर्म लगाया है, अपने एग्ज़ाम दी है, तो इनका लगभग सेम है, कुछ दो तीन चीज़ें छोड़ करके रसोई यानी कुक को छोड़ करके वाटर कैरियर का भी यहाँ पर सेम है, तो ये बीस अंक का हो गया। इसके अलावा दोस्तों आपकी जो मैं बात करूँ अगर सफाई कर्मचारी की, तो फिनाइल और एसिड की द्वारा सफाई कैसे की जाती है जानकारी आपको आनी चाहिए। सफाई की गुणवत्ता यानी कि सफाई की मतलब परंपरागत कैसे करी जाए, अच्छे तरीके से कैसे सफाई करी जाए, इसकी गुणवत्ता का ज्ञान होना चाहिए। कचरा कैसे डालें और उसका निपटान यानी कि उनका निस्तारण कैसे करें, ये भी आपका आएगा दो अंक का, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अवरुद्ध शौचालय, ठीक है, सीवर, सेप्टिक टैंक और पाइप आदि की जानकारी, ये आपकी हो गई नौ अंक की। तो ये सफाई से रिलेटेड आपका है, आपको जो भी सफाई में जो चीज़ें काम में आती हैं उनका ज्ञान होना चाहिए, उनकी वस्तुएं जो आती हैं सफाई में उनका ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका बीस नंबर का होगा। इसके अलावा अगर दोस्तों अगर आपने मोची से फॉर्म अप्लाई किया तो आपको छः चीज़ें आनी चाहिए, ये होगी आपकी बीस अंक की। तो मोची से फॉर्म लगाया है तो जूतों की सिलाई और मरम्मत आपको आनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जो आप मोची से फॉर्म लगाए तो जो मोची के जो औजार हैं उनका नाम और उनकी जानकारी होनी चाहिए, क्या औजार हैं, किस काम आते हैं, ये आपको जानकारी होनी चाहिए। चार अंक की होगी। विभिन्न प्रकार के चमड़े, यानी कि आपको चमड़े का ज्ञान होना चाहिए और उनका कैसे प्रयोग करते हैं ये भी ज्ञान होना चाहिए। कील और धागे की भी आपको जानकारी होनी चाहिए। इसके अलावा जो चमड़ा सिलाई मशीन है उसके जो पुर्जे हैं, यानी उस मशीन का किस तरीके से उपयोग करते हैं, उनके हर चीज़ का आपको ज्ञान होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों किसी खास रंग के चमड़े के लिए रंग कैसे तैयार किया जाता है, मान लीजिए ब्लैक कलर का चमड़ा है उसको रेड कैसे करें, तो ये भी आपको जानकारी आनी चाहिए, यानी कि रंग को कैसे रंगते हैं चमड़े को विशेष प्रकार से, ये तो ये भी बीस अंक का हो गया। अगर दोस्तों आपने धोबी से फॉर्म लगा है तो निर्धारित समय में विभिन्न प्रकार के कपड़ों की धुलाई, यानी कि एक समय दिया जाएगा आपको, उसमें आपको कि, कितने समय में कितने कपड़े धोने चाहिए, कैसे धोने चाहिए, वो आपको जानकारी होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों कपड़ों पर इस्त्री प्रेस यानी कैसे करें, ग्रामीण भाषा में बोलें तो प्रेस कैसे करें कपड़ों पर, वो ज्ञान आपको होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों ड्राई क्लीनिंग का उचित अनुभव, यानी कि आपको कपड़े धोने का उचित अनुभव होना चाहिए। ड्राई क्लीन कैसे करते हैं कपड़ों पे, जो कोट पैंट वगैरह होते हैं इन पर कैसे करें ड्राई क्लीन, तो ये आपको ज्ञान होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों धुलाई सामग्री यानी कि साबुन और डिटर्जेंट पाउडर आते हैं, सर्फ आता है ग्रामीण भाषा में कहूँ तो उसका भी आपको ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका धोबी से रिलेटेड हो गया ट्रेड टेस्ट। इसके अलावा दोस्तों दर्जी से अगर आपने फॉर्म लगाया तो सूती, टेरीकोट, ऊनी, यानी कि आपको उनकी कटाई और सिलाई, यानी कि दर्जी यानी टेलर से फॉर्म लगाया है तो ये आठ अंक का आपका ज्ञान पूछा जाएगा। सूती, टेरीकोट, ऊनी, वर्दी, कटाई और सिलाई का ज्ञान, तो आठ अंक का आपको ये पूछा जाएगा। इसके अलावा दोस्तों जो सिलाई की मशीन है उसकी कमियों को सुधारने और मरम्मत करने का ज्ञान, यानी कि अगर सिलाई मशीन ख़राब आपको दे दी जाएगी ट्रेड टेस्ट में तो उससे आपको सही करके पूछा जाएगा इसमें क्या कमी है, कैसे ठीक करनी है, आपको मरम्मत करके उसको चला के दिखाना है। ये आएगा आपका सात नंबर का, ठीक है। कटाई और सिलाई के लिए प्रयोग होने वाले औजारों की पहचान, तो जो कटाई करते हैं हम किसी कपड़े की, उसमें कैंची, रबर, ठीक है, पेंसिल या जो भी चाक वगैरह यूज आते हैं या जो भी उसमें आती हैं फीता, इनकी जानकारी आपको होनी चाहिए। तो पाँच अंक का हो गया। इस तरीके से तीन चीज़ें आपसे ट्रेड टेस्ट में करवाई जाएंगी। अगर दोस्तों आपने दफ्तरी से फॉर्म लगाया है तो ये दफ्तरी का मतलब हो गया पियोन, ठीक है। तो इसमें रजिस्टर और फाइलों का रख रखाव, ठीक है, तो ये अच्छी पोस्ट है। यहाँ पर तेरह अंक का, यानी कि रजिस्टर और फाइलों को कैसे रखते हैं, ठीक है, ये आपका तेरह अंक होगा। डाक और फाइलों का वितरण, यानी आपके पास किसी भी कर्मचारी की डाक आएगी तो आप उसे कैसे पहुंचाएंगे, किस तरीके से आप उसको उसके पास भेजेंगे, तो ये ज्ञान आपको होना चाहिए। इसमें दो चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, तो बीस अंक का हो गया। इसके अलावा दोस्तों माली, माली यानी गार्डनर से अगर आपने फॉर्म लगाया तो आपको पौधे और फूलों और मौसमी पौधों के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि जिस मौसम में बसंत ऋतु में कौन से पौधे लगाने चाहिए, कौन से फूल लगाने चाहिए, ये आपको जानकारी होनी चाहिए। चार अंक की आएगी। इसके अलावा दोस्तों दूसरा यहाँ पर आपको पूछा जाएगा विभिन्न प्रकार के उर्वरक यानी कि खाद, यानी कि जैसे आप टमाटर आपने लगाया है इस मौसम में तो कौन सा खाद देना चाहिए, कितना देना चाहिए, यानी कि उर्वरक यानी कि रसायन की आपको जानकारी होनी चाहिए, चार अंक की। इसके अलावा दोस्तों विभिन्न प्रकार के जो बीज हैं उनको सुरक्षित रखें, कैसे रखें और उनकी उनको बीजें कैसे, यानी कि उनकी बुआई की जानकारी होनी चाहिए, चार अंक की, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों पौधों को उभारने और कलम बांधने का आपको ज्ञान आना चाहिए। और इसके अलावा दोस्तों गुलदस्ता कैसे बनाया जाता है, कौन-कौन से गुलदस्ता बनाने के लिए कौन-कौन से पौधे और फूल का उपयोग किया जाता है, वो कैसे बनाया जाता है, उसका ज्ञान आपको आना चाहिए, तीन अंक का है। इसके अलावा दोस्तों माली की जो ट्रेड में आने वाले विभिन्न प्रकार के औजारों का ज्ञान आपको दो अंक का आना चाहिए, यानी माली के लिए क्या-क्या चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, ठीक है, वो आपको ज्ञान आना चाहिए, दो अंक का। इसके अलावा दोस्तों नाई से अगर आपने फॉर्म भरा है यानी कि ट्रेड टेस्ट देंगे तो नाई के लिए क्या आएगा आपके बालों की कटाई की जानकारी, यानी कि आपको कटिंग आनी चाहिए, सेविंग्स आनी चाहिए, शरीर की मालिश कैसे करते हैं उसका ज्ञान आपको होना चाहिए, जैसा कि जो नाई लोग करते हैं वो आपको आना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों बाल सुखाने और काटने वाले औजारों का ज्ञान, यानी कि बाल काटते हैं उसमें कैंची, उस तरह ये जो चीज़ें होती हैं, ठीक है, सेविंग क्रीम से, इसके अलावा पाउडर वगैरह जो भी इसमें यूज लेते हैं नाई की उसमें, तो वो आपको ज्ञान होना चाहिए। आपका आएगा तीन चीज़ें आएंगी बीस नंबर की, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों बढ़ई, ठीक है, बढ़ई के लिए रंदा का ज्ञान होना चाहिए, आरी का कैसे इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर दरवाज़ों और खिड़कियों के पताम की फिटिंग और कटिंग आपको आनी चाहिए, लकड़ी के जोड़ों का ज्ञान होना चाहिए, प्लाईवुड और सनमाइका की फिक्सिंग लैमिनेट करने की टेक्निक, शीशे की कटिंग की जानकारी। तो ये छह चीज़ें आपकी बढ़ई में पूछी जाएंगी। तो दोस्तों ये चीज़ें आपको अब ट्रेड टेस्ट के लिए प्रारंभ कर देनी चाहिए। अगर आपका पेपर अच्छा हुआ है तो ये चीज़ें आपको ट्रेड टेस्ट के दिल्ली पुलिस एमटीएस सीधी भर्ती 2017 में पूछी जाएंगे। दोस्तों इसमें फिजिकल नहीं होगा, अब आपका डायरेक्ट ट्रेड टेस्ट होगा। तो ट्रेड टेस्ट में जो आपकी पोस्टें थी उनके अकॉर्डिंग आपको ये चीज़ें आनी चाहिए। तो दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और जितने भी दोस्त इस वीडियो को देखें वो अपने संबंधित, अगर आप किसी को जानते हैं और उन्होंने भी अगर दिल्ली पुलिस का ये एग्ज़ाम दिया था एमटीएस का, तो उसे ज़रूर सेंड करिएगा। और आप लोग इस जो वीडियो के आधार पर अपनी तैयारी करें, बिल्कुल अच्छी तैयारी करें, ये चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। और ट्रेड टेस्ट में आपको दोस्तों दस नंबर लाने ही हैं। मैं कहना चाहूँगा सभी व्यूवर्स सब्सक्राइबर्स से, तो दोस्तों जितनी भी ट्रेड आपकी हैं और जितनी भी ट्रेड का यहाँ पर दिया गया वर्गीकरण चार पाँच अंक आठ अंकों का यहाँ पर पूछा गया है, तो इनमें से आपको दस नंबर का तो जुगाड़ करके ही जाना है, दस प्लस तो आपको करके ही जाने हैं, जिससे कि आप पास हो सके ट्रेड टेस्ट में और आपकी मेरिट की संभावना बन सके। अगर आप ज़्यादा मार्क्स लाते हैं तो दोस्तों वो बहुत फ़ायदेमंद होगा, लेकिन दस नंबर का तो आप इनमें से याद करके जाएं, सीख के जाएं तो ही बेहतर रहेगा। तो दोस्तों फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। मैं सोच रहा था कि आंसर की जारी कर दी है तो ट्रेड टेस्ट के बारे में बता दिया जाए। दोस्तों यही पूछा जाएगा आपके ट्रेड टेस्ट में और दस नंबर आपको लाने हैं। तो दोस्तों जल्द ही ट्रेड टेस्ट की भी डेट यहाँ पर दिल्ली पुलिस जारी कर देगी। अभी दोस्तों आपके पास आंसर की में ऑब्जेक्शन लगाने के लिए भी पंद्रह दिन का आपको टाइम दिया जाएगा, ठीक है। ये देख सकते हैं दोस्तों, लिखित परीक्षा की अंतिम उत्तर कुंजी का प्रदर्शन और अपलोडिंग, तो आपको पंद्रह दिन का टाइम दिया जाएगा। अगर आप आंसर की से संतुष्ट नहीं हैं तो आप इस एड्रेस पर पहुंच सकते हैं, सबूत और दस्तावेज के माध्यम से, उपायुक्त पुलिस भर्ती, नई police lines, Kingsway camp, Delhi. तो यहाँ पर आप किसी भी प्रश्न पर आपत्ति लगा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि दिल्ली पुलिस ने प्रश्न गलत माना है तो दोस्तों बिल्कुल आप आपत्ति कर सकते हैं। पंद्रह दिन को आपको टाइम मिल रहा है। तो दोस्तों इसके ट्रेड टेस्ट संपूर्ण संभवतः मार्च के फर्स्ट वीक में करवाए जा सकते हैं। तो तब तक आप तैयारी करते रहें और जो भी अगर आपका अभी भी कोई सस्पेंस बचा है, डाउट बचा है तो मुझे कमेंट ज़रूर करें, मैं आपके हर एक कमेंट का जवाब दूंगा। दोस्तों फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।